नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज की इस एपिसोड में वेदांता स्टॉक के बारे में डिस्कस करेंगे, जिसमें पर्सनल जो मेरे व्यूज हैं, जो मेरे पर्सनल व्यूज वेदांता को लेकर के हैं, वो काफी स्ट्रांग हैं। तो आगे के ट्रेंड और न्यूज को समझे, इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें और डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन करेंगे। इस समय 272 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। इस समय इसके एनालिस्ट मीट हुए, जिसमें एक बड़ी खबर ये रही कि वेदांता रिसोर्सेज जो इसके लिए कैंसर बन चुका है, वेदांता की पेरेंट कंपनी है, डेट को लेकर के, और यही लगभग 30,000 करोड़ नेक्स्ट थ्री ईयर में खुद को जो है, जो भी कर्जे हैं उसको खत्म करने की बात की जा रही है। Vedanta resources the parent firm of Mumbai based mining conglomerative Vedanta limited does not foresee a roll over of its loan and plan plan किया है अब रोल ओवर यहां से लोन को नहीं करेगा, जबकि इसके उलट जो थ्री बिलियन डेट है उसको over the next three year जो है ये बिल्कुल कम करने का या खुद से जो डेट है उसको हटाने का प्रयास करेगी। इसके अलावे जो डिलीवरी है कंपनी के वो लगभग काफी हायर बाइंग दिख रहा है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट से एक झटका मिला था प्लांट जो अपनी करने थे उसको लेकर के, इन्वायरमेंटल जो लॉ है उसको नहीं फॉलो कर रही है, तो इसका बड़ा इंपैक्ट निगेटिव नहीं रहा। वो हमने आपको पहले भी दिखाया कि उसका अगर इंपैक्ट निगेटिव होता तो ट्रेंड भी निगेटिव होता। पास्ट टू ईयर से स्टॉक अंडर परफॉर्म है, जबकि सिक्स मंथ और थ्री मंथ वाले शेयर होल्डरों ने थोड़ा बहुत पैसा कमाया है। अब अगर इसके ट्रेंड को देखें, दो चीजें याद रखेंगे। पहला, ये एक ट्रेंड लाइन है जिसको कंटिन्यूअस स्टॉक देखेंगे फॉलो करते दिख रहा है, और दूसरा शॉर्ट टर्म में देखेंगे ये एक ट्रेंड लाइन है जिसको यहाँ पे ब्रेकआउट करते दिख रहा है। तो पोटेंशियल ये पहला टारगेट तो आ ही रहा है शॉर्ट टर्म ट्रेडर को 288, 310 और 340, ये तीन टारगेट तो शॉर्ट टर्म के लिए आ ही रहा है, जिसके लिए वीकनेस या फिर सपोर्ट क्या होगा 260 के नीचे का एसएल। ये किसके लिए 340 तक के टारगेट के लिए जो शॉर्ट टर्म ट्रेडर हैं। लेकिन जिन्होंने लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टिव से ले रखा है, जिनके होराइजन काफी बड़े हैं, चूंकि ये माइनिंग कंपनी है तो वॉलेटिलिटी तो दिखेगी क्योंकि ये साइक्लिक है। और देखेंगे एक बार ये मतलब जो लॉन्ग टर्म ट्रेडर है उनका पहला टारगेट 340, दूसरा टारगेट 460 और तीसरा टारगेट 600 प्लस, ये तीन टारगेट, क्योंकि ऑल टाइम हाई के ब्रेकआउट के बाद ये काफी बड़ा ट्रेंड दिख सकता है। तो ये लॉन्ग टर्म के लिए, और लॉन्ग टर्म ट्रेडर चाहे तो 220 के नीचे के एसएल को लेंगे। और I hope कि ट्रेडर और इन्वेस्टर को डिफरेंशिएट को आप बेहतर तरीके से जानते हैं।